हेलो, जय हिंद दोस्तों, मैं शुभम आपका स्वागत करता हूं आपके अपने इस YouTube channel ShubhaM E CLASSES में। आज की हमारी क्लास रीजनिंग स्पेशल क्लास होने वाली है और आज की क्लास में हम रीजनिंग के top 15 mix very very important question discuss करने वाले हैं। अगर आपका भी आने वाला आर्मी का एग्जाम है, चाहे आपका एग्जाम आर्मी जीडी है, ट्रेड्समैन है, आज की क्लास सभी के लिए समान रूप से महत्वपूर्ण होने वाली है। सभी को अपना टेस्ट बिल्कुल कंप्लीट लगाना है। चलिए अपनी क्लास स्टार्ट करते हैं। तो देखिएगा, प्रश्नों की संख्या 15 है और मैं आपको टारगेट दे रहा हूं 13 क्वेश्चन राइट करने का। पहला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर, जल्दी से आंसर देंगे। यहाँ पे कौन सा राइट आंसर होगा, कौन सा लॉजिक यहाँ पर फॉलो कर रहा है कि यदि त्वचा का संबंध बाल से है तो भूमि का संबंध किससे होगा। ऑप्शन आपके सामने है। तो देखिए, त्वचा पर क्या उगते हैं तो बाल उगते हैं। इसी तरह भूमि पर क्या उगती है तो घास उगती है। ऑप्शन आपका सी यहाँ पे करेक्ट आंसर है। क्लियर है? चलिए चलिएगा आंसर देंगे इस प्रश्न का। किसी कोड भाषा में यल को इस प्रकार लिखा जाता है तो उसी कूट भाषा में टेल को कैसे लिखेंगे? जल्दी से आंसर दीजिएगा इस प्रश्न का, क्या लॉजिक फॉलो कर रहे हो। तो देखिए यहाँ पर क्या है आपके सामने, वाई ई डबल एल। अब यहाँ पर सिर्फ आपको इनकी प्लेस वैल्यू पता होनी चाहिए, इनका न्यूमेरिकल ऑर्डर पता होना चाहिए, आपका आंसर डायरेक्ट आएगा। देखिए वाई की प्लेस वैल्यू 25 होती है, ई की प्लेस वैल्यू 5 होती है, एल कौन से नंबर पे आता है, 12वें नंबर पे आता है। क्लियर? तो यहाँ पे 25 5 12 12, देखिए 25 5 12 12, तो आपको बिल्कुल इसी ऑर्डर में लगाना है। आप देखिए यहाँ पर टी जो है ये आपका 20वें नंबर पे आता है। ए को की प्लेस वैल्यू क्या है, 1 है, एल की प्लेस वैल्यू 12 है और ई की प्लेस वैल्यू 5 है। तो देखिएगा 20 1 125, ऑप्शन आपका ए यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अगर आप सभी ने ऑप्शन ए को आंसर दिया है तो आपका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर थर्ड आपके सामने है स्क्रीन पर, जल्दी से आंसर दें। निम्न में से क्या सबसे भिन्न है? Which of the following is different? Option है वृत्त, वर्ग, आयत या फिर आयतन। तो देखिएगा वृत्त, वर्ग और आयत ये क्या है, एक आकृतियां हैं। क्लियर है? परंतु जो आयतन है ये क्या है, मापन है। ऑप्शन आपका यहाँ पर डी बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। अगर आप सभी ने ऑप्शन डी को आंसर दिया है तो आपका आंसर बिल्कुल करेक्ट है।
क्वेश्चन नंबर फोर है आपके सामने स्क्रीन पर, जल्दी से आंसर दीजिए। श्रृंखला को पूरा करें, कंप्लीट द सीरीज. अगर आप चाहो तो पंद्रह में से पंद्रह नंबर भी सही कर सकते हो। कमेंट बॉक्स में बताइएगा किन किन विद्यार्थियों के पंद्रह में से पंद्रह सही हुए हैं, नहीं तो मैंने आपको तेरह क्वेश्चन राइट करने का टारगेट तो दिया ही हुआ है। इसका आंसर दीजिए, यहाँ पे कौन सा लॉजिक लग रहा है, आंसर आपका क्या होगा। तो देखिए छब्बीस में अगर मैं तीन जोड़ूंगा तो thirty nine sorry twenty nine बनेगा। अब मैं ट्वेंटी नाइन में फोर जोड़ रहा हूँ तो थर्टी थ्री बनेगा। थर्टी थ्री में मैं फाइव जोड़ूंगा तो आपका थर्टी एट बनेगा। तो यहाँ पे आप थर्टी एट में क्या जोड़ना पड़ेगा, सिक्स जोड़ना पड़ेगा। तो आपका यहाँ पे फोर्टी फोर ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। क्या सभी ने ऑप्शन सी को आंसर दिया है? क्वेश्चन नंबर फाइव का आंसर दीजिए, आपके सामने है डायरेक्शन से, जल्दी बताइए। प्रश्न है, अनीता उत्तर की ओर कुछ दूर जाने के बाद अपने दाईं ओर मुड़ती है और कुछ दूरी तय करने के बाद पुनः दाईं ओर मुड़ती है, अंत में अपने बाईं ओर मुड़ती है, किस दिशा की ओर जा रही है? हाँ जी, तो देखिए सबसे पहले मैं आपके सामने डायरेक्शन एक ड्रॉ कर देता हूं। ये आपका पूरब होता है, ये साइड आपकी पश्चिम है, ऊपर साइड आपका उत्तर है और सबसे नीचे आपका दक्षिण होता है। आप बढ़ते हैं क्वेश्चंस की स्टेटमेंट की तरफ। अनीता उत्तर की ओर कुछ दूर चलने के बाद, देखिए मान लीजिए अनीता कहाँ है, यहाँ पे है, उत्तर की ओर कुछ दूर जाने के बाद अपने दाईं ओर मुड़ती है। अब अनीता का फेस कहाँ है, ऊपर की तरफ है, और दायां आपको पता होगा राइट हैंड साइड, तो आपने ये कहाँ मुड़ी है, दाईं ओर मुड़ गई, और कुछ दूरी तय करने के बाद फिर से दाईं ओर मुड़ जाती है। तो अब देखिए, अब इसका फेस इस तरफ है ना, फिर से दाईं ओर मुड़ेगी तो राइट हैंड साइड नीचे की तरफ जाएगी, अंत में अपने बाईं ओर मुड़ती है। अब इसका फेस आपका डाउन की तरफ है। अब बाईं ओर मतलब क्या होता है, लेफ्ट हैंड साइड, तो यहाँ पे बाईं ओर मुड़ेगी तो आपकी इस दिशा की तरफ जाएगी। किस दिशा की ओर जा रही है ये बताना है, तो ये कौन सी दिशा है, ये पूरब दिशा है। ऑप्शन आपका ए बिल्कुल करेक्ट आंसर है, ईस्ट। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए, आंसर देंगे आपका ब्लड रिलेशन वाले टॉपिक से। और ये जो आपका ब्लड रिलेशन है ये मैं आपको एक बार कंप्लीट करवा चुका हूँ। अगर आपने नहीं देखा तो आपको यूट्यूब पर लिखना है blood relation ShubhaM E ClasseS, आपके सामने पूरा टॉपिक आ जाएगा।
अब इसके लिए मैं आपको थोड़ा सा बेसिक बताना चाहूँगा फटाफट से कि देखिए, अगर कोई मेल है तो उसके ऊपर हम प्लस का साइन डालेंगे और कोई फीमेल है तो हम माइनस का साइन डालेंगे। क्लियर? अब देखिए, भाई भाई या फिर भाई और बहन को हम सीधी लाइन में व्यक्त करेंगे, पति और पत्नी को हम एक दूसरे के बराबर रखकर व्यक्त करेंगे, और माता पिता और सन एंड डॉटर इनको हम ऊपर और नीचे रखेंगे। फादर एंड मदर को हम ऊपर दर्शाएंगे, सन एंड डॉटर को हम नीचे की तरफ दर्शाएंगे। बस इतना सा ही बेसिक है, इसको समझ लीजिएगा। अब मैं अप्लाई करता हूं, आपको समझ में आएगा। अगर आपको क्वेश्चन आता है तो आप सेशन के साथ क्वेश्चन को सोल्व करें और मेरे से पहले आंसर देने का प्रयास करें। देखिए, सुनीता अवनी की पुत्री है, यहाँ पर मैं लिख दिया सुनीता, ये पुत्री है तो ये फीमेल होगी, माइनस का साइन। अवनी की पुत्री है तो अवनी तो इसकी माता है तो ये थोड़ी ऊपर की साइड होगी, है ना। तो देखिए अवनी भी लेडीज है तो इसके ऊपर भी मैं माइनस का साइन लगा देता हूँ। अमित अवनी के भाई का पुत्र है। देखिए ये आपकी अवनी है और भाई और बहन को हम सीधी लाइन में व्यक्त करते हैं। ये अवनी का कोई भाई है, इसके ऊपर मैंने प्लस का साइन लगा दिया। और अमित अवनी के भाई का ही पुत्र है। अवनी के भाई का पुत्र कौन है? अमित है। क्लियर है? इसके ऊपर प्लस का साइन। प्रश्न पूछा है अमित के पिता का सुनीता से क्या रिश्ता है। देखिए ये अमित है, ये अमित के फादर हैं, इनका सुनीता से रिलेशन बताना है क्या है। तो सुनीता क्या है? अमित की बहन की लड़की हुई, तो यानी कि जो अमित के फादर हैं वो सुनीता के कौन लगेंगे? मामा लगेंगे। ऑप्शन आपका सी करेक्ट आंसर है। क्या सभी ने ऑप्शन सी को आंसर दिया है? क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए, क्वेश्चन नंबर सेवन है, जल्दी से ध्यान से करिएगा इस क्वेश्चन को कि यदि एल से अभिप्राय प्लस, एम से अभिप्राय माइनस, एन से अभिप्राय मल्टीप्लाई तथा पी से अभिप्राय भाग है तो आपको ये इक्वेशन सॉल्व करनी है। जल्दी से करिए, कॉपी पेन की जरूरत आपको पड़ेगी इसमें, और इसमें ध्यान रखिएगा बोर्ड मास लगाना पड़ेगा। क्लियर है? आप देखिए सॉल्यूशन की तरफ बढ़ते हैं अपने। टू, यहाँ पे आपको एन दे रखा है और एन से क्या अभिप्राय है? मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई का साइन। फोर, एल से क्या अभिप्राय है? तो एल से प्लस, प्लस, फिर आपका ट्वेंटी वन, और पी से क्या अभिप्राय है? तो पी से आपका डिवाइड है एंड थ्री, और यहाँ पे आपका एम दे रखा है, एम से अभिप्राय है माइनस, और यहाँ पे सिक्स। इतना क्लियर है? अब देखिए बोर्ड मास में हम सबसे पहले क्या करते हैं? डिवाइड करते हैं। तो तीन को 21 को 3 से भाग करेंगे, यहाँ पे 7 बनेगा, प्लस चार दूनी आठ माइनस छः। अब आपके पास इतना बच गया है। अब देखिए 8 और 7 15, 15 में से छः घटाएंगे तो कितना बचेगा, 9 बचेगा। ऑप्शन आपका सी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। जिन्होंने भी ऑप्शन सी को आंसर दिया है उनका आंसर करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर 8 की तरफ चलते हैं। आपके सामने स्क्रीन पर टेस्ट सभी को बिल्कुल कंप्लीट लगाना है और लास्ट में सभी का स्कोर मुझे कमेंट बॉक्स में चाहिए ही चाहिए। क्वेश्चन नंबर 8 है, यदि 15 नवंबर 2018 को गुरुवार था तो 15 नवंबर 2021 को कौन सा दिन होगा? अब देखिए ऐसा कोई प्रश्न आपके सामने आए तो सबसे पहले आपको बेसिक पता होना चाहिए। अगर मैं आपको बोलूं कि 1 जनवरी 2021 को संडे है, यानी कि कहने का मतलब है कि कोई भी नॉर्मल ईयर का जो आज का दिन है वही अगर मैं एक साल बाद की बात करूं, 1 जनवरी 2022 को कौन सा दिन होगा, तो आपको क्या करना है, यहाँ पे एक दिन ऐड कर देना है, मंडे कर देना है। क्लियर है? जैसे 1 जनवरी 2021 को संडे है तो 1 जनवरी 2022 को कौन सा दिन होगा, मंडे होगा। एक दिन आपको एक्स्ट्रा कर देना है। और यहीं पे अगर मैं 2000 आपको देखिए ये है आपका सिंपल ईयर में, अगर यहाँ पे कहीं आपको लीप ईयर दिखाई देगा तो आपको 2 दिन बढ़ाना है। समझ पा रहे हो? यहाँ पर समझिए, देखिए 15 नवंबर 2008 कौन सा वार है आपका, थर्सडे है जी, है ना। हमको 15 नवंबर 2021 का बताना है। आप देखिए 15 नवंबर 2009 देखिए पहले, सॉरी ये 2018 है, मिस्टेक हो गया यहाँ पे 2018 है तो यहाँ पे 2019 में क्या होगा, एक दिन बढ़ा दीजिए। यहाँ पे वीरवार है तो यहाँ पे आपका शुक्रवार हो जाएगा, फ्राइडे हो जाएगा। इतना क्लियर है? अब देखिए आगे 15 नवंबर 2020 आ गया जी। अब 2020 क्या है आपका, लीप वर्ष है। समझ पा रहे हो ना, जो 4 से डिवाइड हो गया वो लीप वर्ष हो गया। लीप वर्ष में हमको 2 दिन बढ़ाना है। ये शुक्रवार था तो शनिवार छोड़ के आपका 15 नवंबर 2020 को रविवार होगा। हमको 15 नवंबर 2021 बताना है, तो 15 नवंबर 2021 यहाँ पे रविवार है तो आगे आपका कौन सा वार होगा, सोमवार होगा।
कहाँ पे है? ऑप्शन ए आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। क्या सभी को समझ में आया है? अगर कोई भी सिंपल ईयर है, आपको सेम डे अगले साल में पूछा है तो आपको सिर्फ एक दिन बढ़ाना है, और सेम डे आपको लीप ईयर में पूछ दे तो आपको दो, दो दिन ऐड करना है। क्वेश्चन नंबर नाइन देखिएगा, अगर इसमें कोई डाउट है तो हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं, कमेंट बॉक्स में दोबारा से बताएंगे। क्वेश्चन नंबर नाइन, इसका आंसर दीजिएगा। इसका आंसर क्या होगा कि यदि आयरन को हम एफ ई लिखते हैं तो सिल्वर को क्या लिखा जाएगा? देखिए ये आयरन का संकेत है, आयरन का साइन है। क्या होता है एफ ई? तो सिल्वर का संकेत बताइए, सिल्वर को कैसे लिखते हैं? सिल्वर का संकेत होता है ए जी। ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर है। ए यू किसका संकेत होता है? तो सोने का संकेत होता है। एन ए आपका सोडियम है और सी ए आपका कैल्शियम है। ऑप्शन सी जिन्होंने आंसर दिया है उनका आंसर करेक्ट है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर दस आपके सामने, और देखिएगा इसको यहाँ पे करेक्ट कीजिएगा। यहाँ पे ट्वेंटी फोर है, ट्वेंटी फाइव की जगह क्या करना है आपको ट्वेंटी फोर कर लेना है। अब देखिए इसके लिए प्रश्न के लिए आपको अपोजिट लेटर की सीरीज पता होनी चाहिए। इस प्रश्न में आपका थोड़ा सा माइंड यूज होने वाला है। अब देखिए अपोजिट लेटर आपको अच्छे से याद होने चाहिए। मैं हल्का सा हिंट देता हूँ। जैसे अल्फ़ाबेट में ए जो है वो पहले नंबर पे आता है, तो लास्ट नंबर पे क्या आता है, जेड आता है। ए का अपोजिट जेड हो गया। ऐसे ही बी दूसरे नंबर पे आता है और लास्ट से दूसरे नंबर पे क्या आता है, वाई आता है, तो बी का अपोजिट वाई हो गया। ऐसे आपको अपोजिट लेटर अच्छे से याद होने चाहिए। इतना क्लियर है सभी को? अब देखिए बढ़ते हैं हम सॉल्यूशन की तरफ। तो ध्यान रखिएगा, देखिए सी, सी का अपोजिट पता होना चाहिए क्या होता है, तो सी का अपोजिट एक्स होता है और एक्स जो है वो ट्वेंटी फोर नंबर पे आता है, जैसा आपको यहाँ पर दे रखा है। क्लियर है? अब देखिए ऐसे ही ई का अपोजिट क्या होता है, वी होता है। वाई का अपोजिट कितना होता है, बी होता है, और ई का अपोजिट we होता है। क्लियर है? तो देखिए वी कौन से नंबर पे आता है, बाईसवें नंबर पे। बी की प्लेस वैल्यू दो है और वी की प्लेस वैल्यू बाईस है। अगर हम इन सबको जोड़ दें तो यहाँ पे फोर्टी सिक्स बनेगा, जो कि यहाँ पे आपको दिया हुआ है ऑलरेडी। तो यानी कि ये जो लॉजिक है ये बिल्कुल परफेक्ट है। अब यहाँ पे आपको इसकी वैल्यू बतानी है। तो देखिएगा यहाँ पे क्या है, एफ का अपोजिट पता होना चाहिए यू होता है, ओ का अपोजिट क्या होता है, एल होता है, एक्स का अपोजिट क्या होता है, सी होता है। तो इनकी प्लेस वैल्यू लिख के इनको जोड़ दो। देखिए यू की प्लेस वैल्यू ट्वेंटी वन, एल की प्लेस वैल्यू बारह और सी की प्लेस वैल्यू तीन। इनको ऐड करेंगे तो यहाँ से आपका आंसर आ जाएगा। चलिए तो देखिएगा यहाँ पे तीन दो पाँच और एक छः, यहाँ पे कितना बनेगा आपका दो और एक तीन, थर्टी सिक्स आपका ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट आंसर है। क्या सभी ने ऑप्शन ए को आंसर दिया है? क्वेश्चन नंबर इलेवन आपके सामने स्क्रीन पर है, इसका आंसर देंगे विषम का चयन करें। ऑप्शन दे रखा है तोता, बाज, हंस या फिर खरगोश। सिंपल सा है, आपके आंसर आ रहे हैं और बिल्कुल सही आ रहे हैं। खरगोश ऑप्शन डी करेक्ट आंसर है। खरगोश क्या है? एक जानवर है, जबकि तोता, बाज, हंस क्या है? पक्षी हैं। क्लियर? क्वेश्चन नंबर बारह का आंसर दीजिए जल्दी। और इसका जो पीडीएफ है वो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहां जाके टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर भी आपको विषम का चयन करना है। तो देखिए धारा, नहर और नदी ये क्या है? पानी से संबंधित है, यानी कि ये पानी है एक तरह से। धारा भी पानी है, नहर भी पानी है और नदी भी पानी है, परंतु पुल जो है वो इनसे अलग है। ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर है। क्या सभी ने ऑप्शन बी को आंसर दिया है? क्वेश्चन नंबर तेरह देखिएगा सामने स्क्रीन पर है, जल्दी से आंसर दीजिए, इसमें कौन सा लॉजिक फॉलो हो रहा है, क्या आंसर करोगे? तो देखिए बारह सौ का आधा कितना होगा? छः सौ, छः सौ का आधा तीन सौ, तीन सौ का आधा डेढ़ सौ और डेढ़ सौ का आधा करेंगे तो सेवेंटी फाइव। ऑप्शन आपका डी यहाँ पर बिल्कुल राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर चौदह है आज का सेकंड लास्ट क्वेश्चन, आंसर दीजिए। ब्लड रिलेशन से है अगला क्वेश्चन फिर से। अब यहाँ पर मैं फिर से बेसिक नहीं बताऊंगा, बेसिक मैंने आपको अभी इसी वीडियो में तीन चार क्वेश्चन पहले बताया है, जाकर देखिएगा अगर आप अब जुड़े हैं तो। देखिए सुप्रिया अखिल की बहन है, तो यहाँ पर मैंने लिख दिया एस से सुप्रिया, फीमेल है तो साइन लगा देंगे माइनस का, बहन है किसकी? अखिल की, अखिल के ऊपर प्लस का साइन। अखिल के पिता की माँ, देखिए अखिल के फादर हैं ये, प्लस का साइन, और इनके फादर की माँ इनसे भी ऊपर जाएगी तो माइनस का साइन। माँ का सुप्रिया से किस प्रकार संबंधित है? अखिल के फादर की जो मदर है वो सुप्रिया से किस प्रकार संबंधित है? तो सीधी सी बात है, क्या लगेगी? दादी लगेगी। ऑप्शन आपका सी बिल्कुल करेक्ट आंसर है, क्योंकि जो अखिल के फादर हैं वो सुप्रिया के भी फादर लगेंगे और सुप्रिया के फादर की मदर उनकी दादी लगेगी। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है आज का लास्ट क्वेश्चन, जल्दी से आंसर दीजिए और आज आपकी छुट्टी है, फटाफट से आंसर दीजिए। भिन्न का चयन करें, टोक्यो, ढाका, बर्मा, हनोई, क्या आंसर करोगे? तो जिन्होंने भी ऑप्शन सी को आंसर दिया है उनका आंसर करेक्ट है। देखिए टोक्यो क्या है? जापान की कैपिटल, ढाका बांग्लादेश की कैपिटल, हनोई वियतनाम की कैपिटल।
जबकि बर्मा क्या है, खुद देश है, ये किसी की कैपिटल नहीं है। तो ऑप्शन सी अगर आपने आंसर दिया है बर्मा, आपका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। बर्मा का अन्य नाम क्या है, म्यांमार है। तो यहाँ पे आपके पूरे पंद्रह प्रश्न कंप्लीट होते हैं रीजनिंग के। आज का आपका सेट बताइएगा इन पंद्रह प्रश्नों में आपका स्कोर क्या तेरह या फिर तेरह प्लस हुआ है। कुछ विद्यार्थियों का पंद्रह में से पंद्रह स्कोर भी हो सकता है। अपना स्कोर सभी को बिल्कुल ईमानदारी से कमेंट करना है। मिलते हैं कल किसी और अच्छे टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।